नेलसन मंडेला जीवनी नेलसन मंडेला कु जन्म उनेसे अठार जुलाई अठार मां दचिन अफ्रिका कु मेव जोमा भैका थे उनको पिता गडला हेनरी मया किनेवा एक इस्थानी पर्मुख थे र थिम्बु राजाकु संतान थी वहां आपनी आमा नुशक के निकु पहिलो संतान हुनुन थे र आपना बुवा का सबै संतान हरु मदे तेरा भाय हरु मदे तेस्रो हुनुन थे मंडेला का बुवा हेनरी मेव जो सहर का आदिवासी पर्मुख थे नेले सन मंडेला दचिन अफ्रिका का पर्थम राष्टपती हुन मंडेला सन 1994 देखी 1999 सम्म। दचिन अफ्रिका का राष्टपती थे र पहिलो दचिन अफ्रिकी राष्टपती हुन जो बहु सम्म लित जुनार्मा सबै बाट चुन्ये का थे राष्टपती हुनु अगी उनी काला जाती का तर्क का कुचल कारी करता थे र उम खोंतो वे सिजवे का नेता थे जुन अफ्रिकन राष्टिये कांग्रेशकु भात्र संगठन थ्यू मंडिला सन उनेशु तिरानवेकु नोबिल सांती प्रसकार सहित चार दसक भांदा बढ़ी समयमा दुशे पचास भांदा बढ़ी समान हरु पैसे के काचन नेरशन मंडिला दचिन अफ्रिका का सन अठार जुलाई उनेश से अठार मा जन्मे का विश्व परसित ब्यक्तित्व हुन उनी आपनों जीवनमा रंग भेदी जाती भेदी नेतिर्त बिरुद अनरत लडेर दचिन अफ्रिका को पहिलो अश्वेत राष्ट पर्मु बनाये का ब्यक्ति हुन मंडिलाली राजनितिक जीवनमा लामो समय जेलमा विदायका थे मंडिलाली रंग भेद बिरुद को अन्दोलन को नेतुद गर्णू भाईको थियो जसका लागी उहालाई सत्यस बर्स सम्म जेल सजाई भाईको थियो 1926 मा मंडिला मां देश द्रहको आरोप लाईको थियो भन्नी 1964 मां आजीवन कारावास सजाई भाईको थियो मंडिला 1943 मां अफ्रिकीन नेशनल कांग्रिक्स संग आबद्ध हुन्नु भायो पहिला सम्मानी कारिकरता रहिका उहां युवा साखा को सस्तापक हुन्दै अध्यक्स बन्नु भायो बर्स सम्म जेल जीबन बिताई पची उहां अफ्रिकीन नेशनल कांग्रिक्स को अध्यक्स बन्नु भायो चार बर्स पची मंडेला सेथ 155 जना माथी दिस दुरह को आरोप लागयो चार बर्स सम्म चले का सुनवाई पची मंडेला माथी को आरोप खारेज भायो उनेशेव साठी मा अफ्रिकीन नेशनल कांग्रिक्स माथी पर्तिबन्थ लागय पची मंडेला भमिगत हुन्नु भायो मंडेला जेल गवाई पची विश्व भर्क मा रंगभेदी बिरुद का आंदुलन को एक पर्तिक पन्नु भायो मंडेला उनेशे नब्य मा जेल बाट छुटनु भायो बानिशन उनेशे तेरा नब्य मा नोबेल सांती प्रसकार बाट समानित गरिये को थिव महा उनेशे चुरा नब्य मा दिश को पहिलो अस्वित राष्पती बन्नु भायो पाच बर्ष रास्पती बने पची पच्छाडनु भईर दिहाजार चार मां सार्वजनिक जीवनबाट अवकास दिनु भईकु थिव। दचिन अफ्रिका कु रंगभेदी सासन अंतेका लागी नेतित्व दाई भविका खिलेका मंडेला 37 बर्ष लामु जेल सजाई भईकु थिव। जेल भटा छुटनु भई। पनिशन 1934 नोबेल सांथी प्रोषकार भटा समानित गरीकु थिव। दचिन अफ्रिका कु रंगभेदी सासन अंतेका लागी नेतित्व दाई भविका खिलेका मंडेला 37 बर्ष लामु जेल जीबन पछी देशकी पहिल। अस्वेत राश्पति बन भईकु थिव। अस्वेत अथ्वाब का नेता हुनु थिव। वहाली लोगतांत्रिक अफ्रिका को पर्थम राश्पति का साथे सांथी परकिर्यालाई टूंगमा पुर्याउन समित महत्पुन भहिमकानेवा गर्नु भवय। शन उनेसे पस्पनमा मंडिलाले पार्टी को फ्रिडम चार्टर लिखनु भवय जस्मा भन्नी कु थिव। दचिन अफ्रिका का ती सबय को हुद जो यहां बसबास गर्थन। अस्वेत अथ्वास्वेत सरकार सासन गर्नी अधिकार अवसम्म दावा गर्न सकदैना जबसम्म उल इसबय नागरिको इच्छामा अधारित हो दैना। रंग भेदी सरकार संग तनाव तेस बयला जण बड़यो जब उनेसे साठी मा उनान सतरी कालमा मानिस पुलिसको गोलीको सिकार बनी। यो सर्फ बिल अत्यांडली चर्चित्छ यो घटनाली सांति पुन्म संगर्षमा पुनिविराम लाग्यो भन्नी मंडिलाली देशलाई आर्थिक दराशय बनावनी घुष्णा गर्नु भायो। रंग्भेदी सरकाली महालाई ग्रहपतार गरेरा हिंसक तरिकाली कुको प्रियास गरेको आरफ लाग्यो। रिभो नियनको अदालतको कट घारामा उभीर मंडिलाली परजातंत्र स्वतंत्र तार समान्ताको पाक्समा आपनु दरिड्ध। विश्वास बेक्त गर्नु भायो। आइलेंड मा मंडिलालाई अठार बर्स थुने पची उनेश से बयासी मा पलसुमर जेल मा इस्तांत्रन गर्यो। जती बेला मंडिलारा उखाका साथी हरू जेल मा थुनिये का थी दचिन अफ्रिका को काला बहुल्य सहर मा इवा हरू सेत अलप मत सता बिरोद जोटे का थी सयू मारिये हजारो खायते भई इस्कुल का बिद्यार थे हरू रयो। आंदोलन मा किचिये मंडिला का वकिल साथी वली भर दे उनेश्य असी मा उहाको रहाईको लागी अंतराष्ट अभ्यान शुरू गन्भय। विश्व समधाईले रंग भेदी दचिन अफ्रिकी सरकार मा थी उनेश्य सर्षठी मा लगाईको पर्तिबंध कडा पारे। दबाव को असर का रूप मा उनेश्य सर नब्य मा राष्टपती अफ डवल्यू डी खलकली अफ्रिकन नेश्नल कांग्रेस मा थी को पर्तिबंध हटाउन भय। वन्नी मंडेला रिहा हुनु भय। पाच बर्ष राष्पती बनिपची महाली उनेश्य से उनान से मा पत छाडनु भय। र दचिन अफ्रिका को प्रहब स्चाली राजनितिक बननु भय। महाली एचाई भीर एड्स भीरोद अव्यान चलाउन भय। सन द्याजार दसमा अफ्रिका लाई विश्यकप फोटबल को आयजक को जिमेवारी दिलाउन महत्पुर्ण भुमिका खेलनु भय। महाकू कंगू कुरू डी सहित का अफ्रिकीन देश मा संती इस्थापना गर्नी परकिर्या मा समित सामेल हुनु भय। 2001 मा प्रोस्टेट क्यांसर भय पची। 2004 मा सार्ज्वनिक जिवन भाट सन्यासलीनु भय का मंडेला निके कम सार्ज्वनिक उनु भय। कारे क्रम कु निम्तो पठान हर लाई महाले भन हुन थे। तपाई हरु मालाई भून ना गर्नुष। मा तपाई लाई भून गर्चू। 1999 मा मंडेला संगे कला प्रलाई नोबेल सांती प्रशकारवाट समानित गर्य। पाच महिना पची दचिन अफ्रिकामा भाईक। इति हासकू पहिलू लोक्तांत्रिक चुनामा सबैली मदान गर्नी मोगा पाई। नेलसन मंडेला राष्टपती निर्वाचित हुनु भाय। राष्टपती हुदा गर्युप को लागी घर को व्यवस्ता गर्नु महाको कारेकाल को सई भन्दा ठुल चुनोती बन्य। वहाली आपनो सहिगी थाबो अंग बेग किलाई सरकार को प्रसाशनिक जेमबारी दियर आपनो ध्यान दसिन अपरिका को नाया छबी विश्व सामू प्येश गर्न जुटनु भाय। वहाली देश का बहु राष्टी कमपनेहर लाई देश में रहन र लगानी गर्न समत गराउन भाय। राष्ट पती पत छाड़े पची पनी वहाली विश्व को भर्वन गरी रहनु भाय। र विविन्न कारेकर हम मा सभाईग हुन छाड़नु भाय न। अधिकारिक रूपमा 2004 मा सर्विन्क जीवन बाट अपकास लिये पची भनी वहां आफ़ेले इस्थापना गरी को मंडेला फांडेशन को काम मा अब जुटन भाय। आपनो उनान असिय। जन्म दिन को अफसर पारिरा उहाली ठूलो र जटिल समस्या समधान र सुझाब दिन विश्व भर का पर्मुख निताहरू रहनी गरी एलोट्स नामको इस्थापना समेथ इस्थापना गर्ण भाय को थियो। जेल बाटा छोटि पच्छि मंडेला निजी रुपमा मंडेला भारतमा अउन भाय को थियो। वहाली भारतमा गांधी संगा समधित। इसमार कहरू को भर्मुख न भाय को थियो। बन्नु भयो दचिन अफ्रिका का साथिहरू हामिली आपना पितालाई गुमाय का छूं। येल्शन मन्डेलाली हामिलाई एक जुट गर्नु भयो अबा हामी सबैली एके साथ मा रहेरा वहाकू बिदाय गर्ने छूं। उनको निधन 95 बर्ष को उमेर मां सान 5 डिसेम्बर 2013 का दिन दचिन अफ्रिका को जुहने सब बर्ग सहर मां भयो।